Hello friends, welcome to mouth watering recipes kitchen. आज हम Bread malai pizza बनाने जा रहे हैं, जो कि खाने में तो टेस्टी होता ही है और बनाने में भी बहुत इजी होता है। तो लेट्स सी द रेसिपी. तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो Bread malai pizza बनाने के लिए हमें कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये एक कटी हुई शिमला मिर्च ली है, एक कटा हुआ प्याज लिया है, आधा मैंने टमाटर लिया है यहाँ पे कटा हुआ, ये चार चम्मच मैंने सूजी ली है, चार चम्मच मलाई और ये चार चम्मच केचप लिया है। तो इन सबको हम अब अच्छे से मिला देंगे। देखिए मैंने प्याज डाला है, शिमला मिर्च डाली है, आपको जैसा पसंद हो उतने बड़े स्लाइसेस करें। टमाटर डाला है, ये सूजी डाली है और अब मैं इसमें चार चम्मच मलाई डाल रही हूँ। आप चीज़ डालना चाहें तो आप चीज़ भी डाल सकते हैं। और अब मैंने ये नमक डाला है, नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मिक्सचर रेडी है। अब हम चार स्लाइसेस लेते हैं ब्रेड के। यहाँ मैंने ब्राउन ब्रेड लिए हैं, आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। तो अब जो tomato केचप सॉस है वो मैं इस पर लगा दूँगी। इस तरीके से अच्छे से सॉस लगा देनी है इस पर। अब जो हमारा मिक्सचर बना था उसको हम इस पर लगा देंगे, अच्छे से स्प्रेड करेंगे। देखिए इस तरीके से मैं चारों ब्रेडों पे ये मिक्सचर अप्लाई कर दूँगी। तो अब मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक पैन ले लिया है, उस पर मैंने थोड़ा सा घी डाला है, आप चाहे तो बटर भी डाल सकते हैं। तो अब जो ये साइड है जिस पर हमने ये मिक्सचर लगाया है उधर से हम इसको बेक करेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसको डाल दिया है। थोड़ा सा घी मैं दूसरी साइड पे भी लगा रही हूँ। इसको पहले मैं लो फ्लेम पर ही करूँगी, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे करते हैं तो जलने का भी डर रहता है। देखिए मैंने इसको पलट दिया है। अब दूसरी साइड भी हम थोड़ा क्रिस्पी होने तक इसको पकाएंगे। दूसरी साइड भी पक चुकी है। तो अब मैं इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी।
देखिए, इस तरीके से मैं सारी ब्रेड स्लाइसेस को कुक कर लूँगी। अब मैंने यहाँ पर चिली फ्लेक्स डाले हैं और थोड़ा सा ऑरिगेनो भी डाले हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मुझे इसका टेस्ट अच्छा लगता है इसलिए मैंने डाला है। तो हमारा Bread malai pizza बनके तैयार है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching my video.